हेलो स्टुडेंट आम दिविया कचिरा जैसे कि हम लोग कंटीन्यू करें हमारा चाप्टर नमर नाइन इच फिनांशल मार्केट जैसे कि हम लोग प्रिवेस लेक्चर में देख चुके है कि डिपोजीटरी क्या है कैसे वर्क करता है और इंडिया में में ली टू प्रिवेस प्रोवाइड करता है तो फॉस्ट वन है डिमाटरियलाइजेशन और रिमाटरियलाइजेशन यानि कि पहले हम लोग देख चुके हैं डिमेट अकाउंट के कांजेप्ट में कि पहले हम लोग फिजिकल फॉर्म में सारे वक करते थे अब वहीं फिजिकल फॉर्म को हम लोगोंने convert कर दिया इंटू electronic form यानि कि सब कुछ हम लोग online handle कर सकते है paper work करने की जरुरत नहीं it maintains the physical securities of investors in electronic form through dematerialization clear यानि कि investor के जितने भी document है share certificate and all that उनको वो लोग किस में convert कर रहे electronic form में और फिर उसी को वहाँ पर available करेंगे clear it reserve the securities in demate account और demate account में हमारे जितने भी securities होगी वो सब वहाँ पर क्या होगी preserve होगी clear and depository is a consider as a bank maintaining securities जैसे कि for example अगर हमारे पास money है तो हम लोग bank में रबते है for example अगर money withdraw करते तो bank automatic हमारे account से वो पैसे debit कर देगा और अगर हम लोग पैसे credit करते तो bank automatic वो हमारे account में add कर देगा और हमें balance पता चल जाएगा clear तो जैसा work money का bank का है money के लिए जो bank का work है same as it is work securities के लिए depository parties का है clear next one है easy transfer of securities at less expenses ये बहुत जादा जरूरी है क्योंकि जरूरी नहीं है कि सब लोग बहुत ही जादा quantity में share and debenture purchase कने वाल है अगर हम लोग अगर for example एक या दो share purchase करते हैं या फिर कुछ मतलब less quantity में purchase करते हैं और अगर ऐसा हो रहा है कि transaction चाज़ उससे जादा हो रहा है तो हम लोग कभी purchase में करेंगे clear prompt transfer of securities is possible because of depository depository ने electronic form में जो convert कर दिया है उसके वज़े से बहुत ही जल्दी मतलब सारे transaction हो रहा है it decrease the paperwork यानि कि electronic form में हम लोगों ने convert कर दिया सब कुछ online हो रहा है but फिर भी investor को choose मिल रहे है मतलब उसको choice मिल रही है कि बही चलो अगर आपको physical form में still आपको continue करना है आप कर सकते हो but ऐसे बहुत ही rare लोग मिलेंगे हम लोगों clear problem of a physical share transfer is removed यानि कि जो physical paper हमें maintain करना पड़ता था उसको रखना पड़ता था कई फट ना जाए वैसा वगेरा सब कुछ द्यान जो रखना पड़ रहा था वो अब हमारा कैसा हो गया totally remove हो गया only single share can also be transfer due to depository अगर आप सिफ एक यानि कि single share transfer करना चाहते हो sell करना चाहते हो purchase करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो और यह किसके विज़े से possible हो आ है because of depository clear next one है prompt settlement of transaction अब transaction easily हो रहा है ऐसा जरूरी नहीं कि सिफ easy ही हो रहा है but promptly हो रहा है अगर आप sell कर रहे हो purchase कर रहे हो तो वह तुरंत ही बहुत ही कम टाइम के अंदर आपके अकाउंट में वह update आपको मिल जाएगा clear transaction becomes speedy due to depository बहुत ही speedily transaction हो रहे है because of online work हो रहा है depository participant transfer security promptly क्योंकि depository जो पार्टीस है वह बहुत ही जल्दी हमारी security अगर हमने sell कर रहा है जो भी हमारा share हो हमने अगर sell कर रहा है तो वो तुरंत हमारे यहां से minus कर देगा याने कि deduct कर देगा और अगर हमने purchase किया है तो हमारे account में add हो जाएगा cash are received immediately with transaction अगर sell हुआ है हमें पैसे मिलेंगे clear अगर हमने sell किया है तो तो हमारे account में directly cash क्या हो जाएगा deposit हो जाएगा और अगर हमने purchase किया है तो हमारे account में से directly पैसा minus भी हो जाएगा investor does not require correspondence with the company because transition through electronic system यानी कि हमें directly company से कोई correspondence कोई communication कुछ मतलब coordination करने की जरुरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमें बहुत ही prompt service मिल रहा है purchase selling का plus minus जो भी हमारा balance है वो तुरंत ही update हो जा रहा है क्योंकि electronic जो भी हमारा formation system है उसके थ्रों हम लोग जा रहे तो हम लोगों को company से कोई भी conversation करने की requirement नहीं फिर दन आपको record in customers account receivable bonus share and right shares are credit in customers account by electronic system अगर आपको किसी company के bonus share मिल रहा है through the अगर आपको किसी company ने bonus share allow किया है as a मतलब उसका जो premium होता है या तो फिर किसी भी तरीके की scheme के वज़े से आपको अगर bonus share मिला है या तो फिर right share मिला है share rights होते है जो कि आप SPCC में पढ़ते हो right share and bonus share and all that clear तो वो अगर हमें मिला है न तो भी जो हमारे depository service है वो हमारे account में directly credit कर देगी यानिकि हमें वो भी directly update मिल जाएगा clear फिर then after facility to mortgage अगर हम लोग mortgage भी लेना चाहते तो यहां पे वो facility भी available है it provides a facility to mortgage securities and to obtain loan against securities अगर आपके पास बहुत अच्छे से share है यानि कि उसकी value बहुत अच्छी है तो आप उसके ऊपर mortgage भी ले सकते हो यानि कि one type of loan भी ले सकते हो clear फिर then after facility to freeze or close account अगर आपको आपका account freeze करवाना है temporary close करवाना है या तो फिर cancel ही करवाना है तो भी आपको facility मिल सकती है in case of going abroad for a long period or closing the account for a short period यानि कि अगर आप बहुत ज्यादा time के लिए for example एक साल के लिए अगर आप out of country जा रहे हो और आपको एक साल के लिए कोई transaction नहीं करना है तो आप एक साल के short period के लिए आप अपना जो account है वो freeze करवा सकते हो यानि कि temporary close करवा सकते हो उसको pause करवा सकते हो in short it provides the facility of freezing the account of that period तो उस time के दौरान हम हमारा जो account है उसको pause यानि कि freeze करवा सकते है और अगर हम लोग ऐसा सोच रहे है कि अप से हमें share में invest नहीं करना है and purchasing selling नहीं करना है और हमें हमारा account close भी करवाना है तो भी हम लोग close करवा सकते हैं but then after a record and storage of information it keeps the record of each transaction connected with the security in demit account हम लोग कोने demit account के थरू जितने भी transaction किये हुए है उन सबका record उन सबका information हमें easily यहां पर मिल जाएगा हमारे demit account even यहां पर आपको profit and loss आपका balance sheet यह सब कुछ भी show होता है तो वो भी हम लोग बहुत easily से maintain कर सकते है information remains safe and important thing is that कि जो सारी information transaction हमारे सारे record हो है वो सब कैसा है totally safe है यारी कि हमारी information leak नहीं हो रहे है कहीं पर भी then after a link between the investor and clearing house यानि कि जो हमारी depository service है वो हमारे investor और जो हमारा clearing house है उन दोनों के between का क्या है link है यानि कि directly कभी किसी को यानि कि investor को company से या फिर clearing house से ऐसे मतलब conversation या फिर कुछ मतलब बातचीत नहीं करने पड़ते है then last one है service through internet हम लोग online electronic form से अगर यह सारी services ले रहे है तो उसके लिए हमें क्या requirement होगा internet depository provides the service to investor through its depository participant and through internet at fair prices यानि कि अगर हमें online transaction करना है we all know even मतलब छोटे बच्चे होंगे उसको भी पता होगा कि अगर online हमें कुछ करना होता होगा तो उसके लिए सबसे पहले internet चाहिए और यहां पे तो पूरा electronic form में work हो रहा है तो खास करके demate account जो है वो इन्टरनेट हमें provide होगा और वो भी बहुत ही fair price में होता है ऐसा निये कि आपको बहुत ही high मतलब speed वाला internet चाहिए या तो फिर मतलब normal speed है फिर भी हम लोग यह सारा operation कर सकते है मतलब यह demate account operate कर सकते है clear guys तो यह हुए हमारी nine services जो depository हमें provide करती है as investor तो यहां पे nine points है जैसे कि guys मैं आपको हर बार बोलती हूँ कि एक साथ कभी भी सारे point remember मत करो आप उसको partition में डिवाइड कर दो आपके लिए बहुत easy हो जाएगा तो यहां पे total nine points है तो आम लोग three three के three partition कर सकते है आप four five या फिर five four के partition भी कर सकते हो आप जैसे convenient हो clear तो पहला वाला जो हमारा था वो कौनसा वाला point साथ हो कि dematerialization and rematerialization then after था बहुत ही easy सा transaction हो सकता है बहुत ही less price के साथ and then after है prompt settlement clear यह three points हो गए हमारे first one dematerialization, rematerialization then easy transfer prompt transition clear then after के जो three है वो है recording customers account, facility to mortgage and facility to freeze account clear आप freeze और close दोनों use नहीं करोगे सिप freeze करोगे चलेगा clear वापस से three second वाला जो साथ है वो कौन से वाला है तो कि transaction जो भी है वो सारे record और है customers के account में दो facilities मिल रहे हमें एक mortgage की और second one जो है वो freeze करवाने की account freeze करवाने की clear then after record and storage of information ये सारी जो information है वो record हो रही है link between investor and clearing house and सारी जो हमारी information है या फिर जो भी सारी चीज़े हम लोग transition कर रहे है किस के तरू हमें में लेगा तो कि internet के तरू clear तो वापस से three का set कौन सा वाला बना तो कि जितनी भी आपकी information है वो सारे record हो रही है storage हो रही है clear then after link है between clearing house and जो भी हमारे investor से उसका और फिर जन आफ्टर है service through the internet तो ऐसे three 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 set करोगे तो आपको बहुत easy हो जाएगा वापस एक बार rewind कर ले थे हम लोग first one हमारा था dematerialization and rematerialization easy transaction prompt transaction ये एक set खतम हुआ then fourth one वाला हमारा क्या था recording customer's account दो facility एक mortgage की second one account freeze करवाने के clear then हमारा third one set कौन सा वाला था यानि की seventh वाला points है clear तो कि record and storage of information then after a link between clearing house and investors and services through internet clear तो ये हुआ हमारा depository services जो भी हमारा next question है वो हम लोग आगे के lecture में देखेंगे तब तक के लिए be happy be safe